आज मैं आपको बताऊंगे कि पोल लेंड में अपने बीबी को क्या खिलाते हूं तो आप कोई भी ओट्स लो सकते हैं उसे अच्छे से आप रोस्ट कर लीजिए जब तक कि उसका कलर हलका सा ब्राउन ना हो जाए तब तक हम उसे रोस्ट कर लेंगे उसे रोस्ट होते ही हम उ हमें जले कर अच्छे से पांट कर लेंगे जबदिक कि उसका कलर हएं उसे छे से छिंज ना हो जाए और फिर हम उसे ओड करके उसे नमिक्सेर मिक्सेर जार में डालकर अधाल यह था întो ऴीक कर पनेर को 몬ं से अच्छे से न장非常 Nagy अधिसे और को या हम उसमें डालेंगे वो जो ओट का पॉर्डर बनाये थे वो और हम उसमें गुड मतलब की जैगरी वो एड़ करेंगे और उसे हम एक बॉइल आने तक अच्छे से पका लेंगे तो यह हमारा ओट रेडी है अपने बेबी को खिलाने के लिए तो फ्रेंड सेकेंड रेसिपी के लिए हम एक पैन रखेंगे उसमें हम सूजी मतलब की रवा वो डालेंगे और उसे हम अच्छे से रोस्ट करेंगे जब तक कि उसका कलर हलका सा चेंज ना हो जाए फिर हम उसे कटोरे में निकाल लेंगे और हम लेंगे गाजर बीट टमाटर और प्याज उसे हम अच्छा चोटा से चोटा कट करके ग्रेड कर लेंगे फिर हम पैन में डालेंगे घी घी हलका सा गरम होते ही हम उसमें डालेंगे जीरा और जीरे की डालते ही तुरंत हम उसमें डालेंगे प्याज गाजर बीट और टमाटर उसे हम अच्छा थोड़ा सा कलर आने तक उसे भूज लेंगे फिर हम ऊसमें डालेंगे हलदी जीरा और नमक और थोड़ा सा पाने डाल कर हम उसे 5 मिनिट ढुझ पकने देंगे 5 मिनिट धब ड़कते ही हाँ वह जो सुजी हमने भून कर रके थी वह हम उसमें डालक अच्छे से उसे मिक्स करकर पांच मिनिट पका लेंगे पांच मिनिट पकाने के बाद हमारा उकमा रेडी हो जाएगा और हम अपने बीबी को खिला देंगे और थार्ड रेसिपे के लिए हम लेंगे कॉन फ्लेक्स आप कोई भी कॉन फ्लेक्स ले सकते हैं उसे हम मिक्सी के जार में डालेंगे और उसे अच्छे से fine powder बना कर उसे piece लेंगे फिर हम एक हलका सा गरम दूद लेंगे और उसमें हम वो powder mix करकर उसे अच्छे से मिला देंगे और हमारा ये complex ready है फोर्थ recipe के लिए हम लेंगे एक normal रोटी जो हम खाते हैं उसमें हम लगा देंगे घी घी को हम रोटी में अच्छे से चारो तरफ लगा देंगे और रोटी को छोटा छोटा सा हम तोड़ देंगे तोड़ने के पाद हम उस रोटी को mix के jar में डालेंगे और उसे अच्छा piece लेंगे हमें रोटी को इस तरह पिसना है कि वो एकदम छोटे-छोटे तुकडो में हो जाए फिर हम उसमें डालेंगे दूद और गुड़, गुड़ मतलब कि जैगरी डाल कर उसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर हम उसे गयास पर रखकर गैस ओन कर देंगे और उसे जादे दीर तक निसिफिक बॉइल आने तक पकाएंगे तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो आपको अच्छा लगाऊगो तो लाइक, कमेंट और शेर, सब्सक्राइब करेगा थैंक यू